Hello everyone and welcome to my channel my classroom. तो ये है पार्ट थ्री और हमने ये हम पढ़ रहे हैं Sparrow बुक से और हमारा लेसन है Intelligent Birbal. तो पिछले दो वीडियो में हमने Intelligent Birbal की पूरी कहानी पढ़ ली है। तो I hope कि आप सबने ये दो वीडियो अच्छे से देख लिए होंगे और हमें समझ आ गया है कि Intelligent Birbal इस लेसन में क्या है। इस लेसन में है अकबर और बीरबल के बारे में। और जो बीरबल थे, जो राजा अकबर के दरबार में जो बहुत सारे दरबारी थे, उनको बीरबल से वो बड़े जलते थे, उनको बहुत जेलस होती थी कि बीरबल इतना इंटेलिजेंट क्यों है। और वो हमेशा ये सोचते रहते थे कि कैसे अकबर बीरबल को अपने दरबार से निकाल दें या बीरबल को हमेशा नीचा दिखाने की कोशिश करते रहते थे, क्योंकि वो उनसे जलते थे। तो चलिए, और कैसे एक बार उन्होंने अकबर जो थे उनको ये क्वेश्चन किया कि वो कैसे अकबर बीरबल सबको समझ लेते हैं। तो जब अकबर ने उनसे पूछा बीरबल से कि क्या ये सच है कि तुम सबके दिमाग में क्या चल रहा है, तुम सबके माइंड में क्या चल रहा है, तुम पढ़ लेते हो, तो बीरबल ने उनका कैसे उन दरबारियों के सामने उनका इस प्रश्न का उत्तर दिया और कैसे सब दरबारियों को ये समझ आ गया कि बीरबल को नीचा दिखाना या उससे मतलब उसको ये उनको ये समझ में आ गया कि वो बीरबल को किसी तरह नीचा नहीं दिखा सकते, क्योंकि बीरबल बहुत ही ज़्यादा बुद्धिमान है, इंटेलिजेंट है। तो चलिए अब करते हैं इस लेसन के कुछ एक्सरसाइजेस जो लेसन के पीछे हैं। तो चलिए देखते हैं। तुम्हारी पहली एक्सरसाइज है Comprehension. तो Comprehension होता है कि जो भी इसमें कुछ आ, एक तरह से जो हमारे टिक द करेक्ट ऑप्शंस हैं कि ये सभी लेसन से ही लिए गए हैं और ये हमें समझाता है Comprehension मतलब कि एक पूरे लेसन का जो एक सार है, एक उसका समरी है। तो अगर हमें लेसन अच्छे से आता है तो हम इस Comprehension को बड़े आसानी से कर सकते हैं। तो जो हमारा यहाँ पर हमें टिक द करेक्ट आंसर करना है। Emperor Akbar has queens move, Emperor Akbar and his queens move to the new capital in Agra, Delhi और फतेहपुर सीकरी। तो जो हमारा पहला है कि एम्परर अकबर और उनकी क्वींस जो थी वो अपनी न्यू कैपिटल में शिफ्ट हो गई थी। और वो न्यू कैपिटल कहाँ थी? आगरा में, दिल्ली में या फतेहपुर सीकरी। कहाँ थी वो? फतेहपुर सीकरी के आउटस्कर्ट्स पर थी। The courtiers were dash of Birbal. तो जो दरबारी थे वो बीरबल से क्या करते थे? एंग्री थे, हैप्पी थे या जेलस थे? तो वो ना तो एंग्री थे ना हैप्पी थे, वो उससे जेलस थे, वो उनसे ईर्ष्या रखते थे, जलते थे, उनके मन में जलन थी।
ये हमेशा अकबर बीरबल को क्यों सब चीज़ों में आगे रखते हैं, क्यों उनको पूछते हैं। The courtiers wanted to let down Birbal before the king, Emperor Akbar to reward Birbal और Emperor Akbar to punish Birbal. तो कॉर्टियर्स क्या चाहते थे? अकबर की उसको let down करना चाहते थे जिससे वो शर्मिंदा हो। The courtiers dash won the battle, lost the battle, were equal with Birbal. उन्होंने lost the battle with Birbal, वो बीरबल से हार गए थे। तो चलिए देखते हैं सेकंड। सेकंड है homophones are words which have the same sound but different meanings. अब जैसे मैं हमेशा कहती हूँ, हमें कोई भी लैंग्वेज सीखने के लिए उसके अलग-अलग वर्ड्स बहुत सारे हमें सीखने हैं। तो उनमें से ही एक वर्ड है Homophones. Homophones ये English में वर्ड्स है, इसका मतलब होता है कि are words which are the same sound. जैसे English के जितने भी लेटर्स हैं उन सब की एक अलग साउंड होती है, ऐसे ही जो वर्ड्स हैं उनकी भी वो उन साउंड से ही मिलकर बने होते हैं। तो Homophones कुछ ऐसे वर्ड्स को कहते हैं जिनकी साउंड तो सेम होती है बट डिफरेंट मीनिंग, उन, पर उनका जो मीनिंग होता है वो डिफरेंट होता है और उनकी स्पेलिंग भी डिफरेंट होती है। स्पेलिंग डिफरेंट होगी बट साउंड बिल्कुल सेम होगी बट मीनिंग भी अलग-अलग होगा। तो जैसे पहला है टेल, टेल, यहाँ पर जो T A L E tale, इसका मतलब होता है स्टोरी, और टी ए I L ये भी टेल है बट इसका मतलब होता है किसी भी जानवर की पूंछ। तो चलिए देखते हैं कि इन सभी वर्ड्स की क्या दूसरा Homophones हैं जिनके मीनिंग अलग हैं। फर्स्ट है bear, B A R E bear. ऐसे ही यहाँ पर इसमें एक और है बी ई ए आर, ये होता है, ये भी बेयर होता है, ये होता है एक एनिमल। बेयर, ये जो बेयर है इसका मतलब है विदाउट क्लोथ्स, एंड ये बेयर है ये होता है एक एनिमल भालू। दूसरा है पेयर, यहाँ पर इस, इसका जो होमोफोन है वो है P A I R pair. दोनों पेयर हैं बट दोनों के मीनिंग अलग हैं। ये है flower, F L O U R, यहाँ पर है F L O W E R, ये भी फ्लावर है। तो आप देखिए कि दोनों की स्पेलिंग अलग है, उनके जो साउंड है, जो प्रोनाउंसिएशन है वो बिल्कुल सेम है बट मीनिंग अलग है। ये है not, K N O T, यहाँ पर एन ओ टी नॉट, ये देखिए नॉट नॉट, यहाँ पर के साइलेंट है। ये है टेल, इसका ऑलरेडी ऊपर है T A L E tail.
फिर है हमारा पील, यहाँ पर है P E A L peel, peel. ये है बो, यहाँ पर है B O W bow, bow and bow. Hare, H A R E hare, यहाँ पर एच ई ए आर आप लिख सकते हैं, बट ये भी हेयर होता है, not here नहीं होता। ये है न्यू, यहाँ पर आप लिख सकते हैं के एन ई डब्ल्यू न्यू, यहाँ पर हमारा के साइलेंट है, जैसे यहाँ नॉट में के साइलेंट है, new new. Sum, S U M sum, ये सम आप सभी जानते हैं, जोड़ना। तो देखिए अगर आप ऐसे सीखेंगे तो आपके पास डिफरेंट वर्ड्स हो जाएंगे और इस तरह से आप डिफरेंट वर्ड्स यूज़ कर सकते हैं और इससे आपकी लैंग्वेज बहुत रिच हो जाएगी। और जब आपके पास बहुत सारे वर्ड्स होंगे तो आप जब भी बोलेंगे तो आपको पता रहेगा आपके कौन से वर्ड का क्या मीनिंग है और आप एक बहुत अच्छे बोलने वाले, यानी आपकी लैंग्वेज पर आपका कमांड होगा। तो चलिए अगला है हमारे पास, अब हम सीखेंगे simple future tense. तो हमने पहले सीखे हुए हैं प्रेजेंट टेंस, पास्ट टेंस और ये है फ्यूचर टेंस। फ्यूचर टेंस होता है कि जब भी हमें कभी फ्यूचर के बारे में बताना होता है तो हम कैसे अपने सेंटेंस को यूज़ करेंगे, कैसे हमारा सेंटेंस बनाएंगे। When verbs in a sentence tell us that something is going to happen or will happen in the future, तो जब हमारी जो मेन वर्ब होती है वो हमें ये बताती है कि फ्यूचर में क्या होने वाला है या क्या होगा, तो the verbs are in future tense, तो हम वो हमारा फ्यूचर टेंस बनता है। अब हम इसको वो हमने सेंटेंस टेल अस, तो अब हम इसको फ्यूचर में जब हमें कुछ बताना होता है फ्यूचर के बारे में तो हम सेंटेंस कैसे बनाएंगे English में। We will go out for dinner in the night. तो यहाँ पर हमारी जो वर्ब है गो है मेन और यहाँ पर उसके साथ हमने लगाया है will, तो हम रात को डिनर के लिए बाहर जाएंगे। तो ऐसे हम बनाते हैं simple future. It is going to rain, बारिश होने वाली है। तो ये देखिए फ्यूचर टेंस हम दो तरह से बना सकते हैं कि कुछ होने वाला है या कुछ होगा, तो दोनों ही यूज़ में आ, सेंस में हम सिंपल फ्यूचर यूज़ करेंगे। यहाँ पर है होने वाला है, यहाँ पर होगा, यानी जब आप श्योर नहीं होते हो बट आपको लगता है कुछ होने वाला है तब हम is going का यूज़ करते हैं। जब हमें पता है कि हम कुछ करेंगे या होगा तब हम will go use करते हैं। तो चलिए इसके कुछ एग्जाम। तो हमारा फर्स्ट है fill in the blanks with the correct form of the verb of future tense. You may have to use another verb form going to before main verb. तो यहाँ पर हमें यूज़ करना है गोइंग टू। इसी सेंटेंस ये जो एग्जाम्पल्स हैं हम इनको दोनों तरह से यूज़ करना मैं आपको बताती हूँ। My mother dash a new car for herself buy. तो बाय हमारी ये जो ब्रैकेट में है ये है हमारी मेन वर्ब।
और इस मेन वर्ब के साथ हमें ये बनाना है। तो my mother is going to, यहाँ पर हम लिख सकते हैं is going to buy. Going के साथ हमेशा बच्चों याद रखना टू जरूर आएगा बिफोर मेन वर्ब से। My mother is going to buy a new car. Riya dash, Riya is going to, going to write a letter to her mother on Sunday. Manoj is going to swim in the holidays. Nidhi is going to leave. You are going to play in the evening. यहाँ पर I dash my home early today, again go है, यहाँ पर भी आप लिखते हैं I am going to go my home early today. I dash my aunt tomorrow visit, so I am going to visit my aunt tomorrow. यानी ये काम होने वाले हैं, ये सभी काम होने वाले हैं फ्यूचर में। Encircle the verbs in the sentences given below. Change them to future tense. One has been done to, done for you. अभी यहाँ पर है encircle the verbs in the sentence. पहले हमें जो वर्ब है उसको सर्कल करना है, फिर हमें उसको चेंज करना है। तो पहला सेंटेंस है example, my father bakes a cake. तो पहली वर्ब क्या है हमारी, bakes. My father will bake a cake. तो मोहन सेल्स, तो सेल्स हमारी मेन वर्ब है। Mohan will sell, will sell mangoes. Riya goes, so goes, Riya will go, will go. My brother eats bread and butter for breakfast. तो यहाँ पर माय ब्रदर will eat. अभी देखिए बच्चों, यहाँ पर माय ब्रदर ईट्स है, ये प्रेजेंट है, और जब हम विल लगाते हैं तो यहाँ से एस हट जाएगा। My brother will eat. My sister comes, again my sister will come home. Brijesh carries the basket to the car. Carries, Brijesh will carry the basket to the car. तो ये हमारे कुछ exercise from the lesson complete हो गया है। तो आई होप कि आप सबको अच्छे से समझ आया होगा, और कुछ भी अगर समझ आए तो प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में लिखिए और मैं इसको दोबारा से समझाने की पूरी कोशिश करूँगी। और अगर आपको मेरा चैनल अच्छा लगता है तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए, और पढ़ते रहिए, सीखते रहिए मेरे साथ। और तब तक के लिए बाय बाय, मिलते हैं अपने अगले नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.